Hello friend, welcome to my channel. आज हम Dissertation Part 1 यानी रिसर्च यानी शोध प्रस्ताव, इसके रिलेटेड वीडियो लेकर आई हूँ और मैं StepByStep बताऊँगी कैसे आपको शोध प्रस्ताव या फिर Dissertation या फिर रिसर्च, सबका एक ही मीनिंग है, सबको एक ही बोल एक ही बोलते हैं, Dissertation भी बोलते हैं, शोध प्रस्ताव बोलते हैं एंड रिसर्च बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब कैसे बनाना है, कैसे बनाकर आपको अच्छे मार्क्स लाना है, 50 में 50 लाना है, 50 में 50 नहीं तो 48 49 तो पक्का रख लाना ही लाना है। ओके, सेमेस्टर सेकेंड का Dissertation Part 1 है, ठीक है। ये मैंने तो सबमिट कर दिया है, इसके इसके बाद ही मैं आपको ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि ये कॉलेज से अलाउ नहीं होते हैं कि आप अपना Dissertation Part 1 या फिर अपना रिसर्च पेपर पब्लिश करो। एंड मैंने ये सबमिट कर दिया है एंड अभी मेरा थर्ड सेमेस्टर भी कंप्लीट हो गया है, उस इसीलिए मैंने मेरा जब third semester final fourth semester का जैसे एग्ज़ाम होगा उसके बाद मैं Dissertation Part 2 यानी थर्ड सेमेस्टर का लेकर आऊँगी, because अभी मैं नहीं ला सकती हूँ क्योंकि कॉलेज से अलाउ नहीं है, ठीक है। जब तक मैं उसे सबमिट नहीं कर दूँगी तब तक मुझे नहीं अलाउ करेंगे, ठीक है, फिर मेरा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप लोग समझ ही सकते हो। सबमिट मैं कर दूँगी तब मैं आपको पीडीएफ पीडीएफ मोड में आपको मैं बता दूँगी कि मैंने कैसे कैसे किया है। ओके, चलिए ये सब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना भी मत भूलिएगा, ठीक है। और M.Ed से रिलेटेड आपने अभी तक कुछ भी नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, वहाँ से जाकर प्लीज़ देख लीजिए। आपको वहाँ से आपको सिलेबस मिलेगा एंड क्वेश्चन पेपर मिलेगा और फिर असाइनमेंट मिलेगा, ठीक है, लेसन प्लान, ये सब सारा चीज़ आपको मिल जाएगा, आप ज़रूर देख लीजिएगा। ओके, तो हमें Dissertation Part 1 यानी रिसर्च में क्या-क्या टॉपिक को इंक्लूड करना है, जैसे प्रस्तावना, आवश्यकता क्यों है इसका, इसका समस्या, उद्देश्य, परिकल्पना, प्रतिदर्श, शोध विधि, शोध उपकरण, प्रयुक्त सांख्यिकी विधि, परिणाम, निष्कर्ष एवं सुझाव, ये सब सारा टॉपिक आपको इंक्लूड होगा तभी आपका एक रिसर्च पेपर, एक रिसर्च मेथड मतलब आपका Dissertation Part 1 कंप्लीट होगा। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि जो भी आपका Dissertation, जो भी आप टॉपिक चुनोगे ना, तो उस टॉपिक में आपको ऐसा चुनना होगा क्योंकि आपको Dissertation Part 1 2 3 यानी second semester, third semester and fourth semester, तीनों सेमेस्टर में आपको एक ही टॉपिक से बनाना होगा, ठीक है। तो आपको वही टॉपिक चुनना होगा, उसी टॉपिक से आगे मतलब जैसे Dissertation Part 1 में आपको शोध पत्र बनाना है, Dissertation Part 2 में आपको लघु शोध पत्र बनाना है। और थर्ड में आपको मतलब सारा कंप्लीट बना देना है, ठीक है, उसमें सारा चीज़ रहेगा वो, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। तो चलिए मैं आपको पहले एक और काम कर देती हूँ, मतलब आपको एक छोटा सा वीडियो क्लिप भी दिखा दूँगी कि किस तरह से मैंने टाइपिंग कराया है, तो वो मैं आपको लास्ट में दिखाऊँगी, ठीक है। और प्लीज़ शुरू से लेकर अंत तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये है मेरा शोध पत्र, रिसर्च पेपर, ठीक है। चलिए मैं इसे पीडीएफ मोड में लिख लेती हूँ। ये देखिए, ये आपको फॉर्मेट बनाना होगा, कॉलेज का नाम एंड आपको अपना m.ed 2nd Semester लिखा हुआ है, मेरा नाम, roll number, session, subject, subject dissertation part 1, ठीक है, रोल नंबर 25 है एंड सेशन 18-20, सब्जेक्ट Dissertation Part 1, ठीक है। और ये देखिए मेरा जो टॉपिक है वो मेरा टॉपिक ये है कि आधुनिक परिप्रेक्ष्य में महात्मा ज्योतिराव फुले के शैक्षिक विचारों का समीक्षात्मक अध्ययन। यही मेरा टॉपिक सेलेक्ट हुआ है कॉलेज से, ठीक है। मैंने इसी पर मैंने शोध किया हुआ है, ठीक है, शोध प्रस्ताव। आपको यहाँ पे लिखा और लिखना होगा कि ये m.ed की उपाधि हेतु प्रस्ताव है, शोध प्रस्ताव, शोधकर्ती मतलब अपना नाम और निर्देशक मतलब जो आपके टीचर हैं उनका नाम होना चाहिए, ठीक है, एंड फिर आपका कॉलेज का नाम होना चाहिए। और ये हैं ज्योतिराव फुले, इन्हीं के बारे में मैंने शोध किया हुआ है, ओके। इनका जन्म एंड इनकी मृत्यु का डेट डाला हुआ है। एंड ये आप कर सकते हो या फिर इसको स्किप भी कर सकते हो, इसका ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको इंग्लिश में भी लिखना है तो लिख सकते हो, टाइटल लिख सकते हो, रिसर्च लिख सकते हो, गाइड लिख सकते हो, कीवर्ड लिख सकते हो, यूनिवर्सिटी, कंप्लीट डेट, ठीक है, ये सब आप लिख सकते हो। देखिए अब यहाँ से आपका शोध प्रस्ताव स्टार्ट हो गया, शोध संक्षिप्तता यानी अध्ययन की पृष्ठभूमि। तो आपको इस तरह से आपको लिखना है आपका जो भी टॉपिक है, ठीक है। भारत एक विकासशील राष्ट्र है। 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत है, अर्थात पच्चीस पॉइंट नाइन्टी सिक्स प्रतिशत अक्षर है। निरक्षर में सर्वाधिक संख्या है दलित महिलाओं और अल्पसंख्यकों की। भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में अचानक कोई क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं आ सकता, क्योंकि भारतीय समाज में अनेक जटिलताओं दृश्य एवं अदृश्य रूप से विद्यमान है। भारतीय समाज में वर्ण और जाति व्यक्तित्व वर्चस्व स्थापित कर, स्थापित करने के लिए एक प्रमुख कारक के रूप में स्मृति काल से ही चल रही है, ठीक है। इस तरह से आपको लिखना है, मतलब आपको, अ, आधुनिक का लिखना है, मतलब आपको प्राचीन का लिखना है, माध्य मध्यकाल का लिखना है, आधुनिक का लिखना है, किस तरह से मैंने किया है इस तरह से। और उसके बाद जीवन परिचय, ज्योतिराव जी फुले जी का जीवन परिचय मैंने दिया है। इनका जीवन परिचय है कि ज्योतिराव फुले का जन्म 11 अप्रैल 1827 को महाराष्ट्र के सातारा जिले के खानबाड़ी नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम गोविंद राव, माता का नाम चिमनाबाई था। माता का निधन हो जाने से इनका लालन पालन सगुनाबाई ने किया। इनके कुल का नाम गोने था, परंतु पूर्वजों द्वारा फूलों की खेती व व्यवसाय से जुड़े होने के कारण कालांतर में परिवर्तन होकर फुले हो गए। ज्योतिराव का विवाह सावित्री बाई से हुआ था। ज्योतिराव फुले ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा एक मराठी विद्यालय से प्राप्त की। इसके पश्चात स्कॉटिंग मिशन स्कूल में शिक्षा प्राप्त की। यहाँ पढ़ते हुए उन्होंने विभिन्न धार्मिक मतों के बारे में गहनता से अध्ययन किया। वे थॉमस पेन की पुस्तक राइट्स ऑफ मैन से अत्यधिक प्रभावित हुए। सन अठारह सौ सन अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ बावन के मध्य ज्योतिराव फुले ने अठारह पाठशालाओं खोली। उन्होंने अठारह सौ तिहत्तर में सत्य शोधन समाज की स्थापना की। उन्होंने तत्कालीन बुराइयों पर प्रहार करने वाले अनेक कृतिकाओं जैसे ब्राह्मणों की चालाकी अठारह सौ उनहत्तर में, गुलामगिरी अठारह सौ तिहत्तर में, किसान का कोड़ा अठारह सौ तिरासी में, सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक अठारह सौ नवासी आदि की रचना की। उन्नीस अक्टूबर अठारह सौ बयासी को अपने हंटर कमीशन के प्रमुख अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया, जिन्होंने शिक्षा के प्रत्येक आयाम और स्तर में सुधार हेतु अनेक सुझाव दिए। ज्योतिराव फुले के सामाजिक और शैक्षिक सुधार कार्यक्रम से प्रभावित होकर मुंबई में एक व्यय समारोह में उन्हें 11 मई अठारह सौ अट्ठासी को महात्मा की उपाधि दी गई। ठीक है, इस तरह से इनका जीवन परिचय हो गया आपका। और समस्या कथन, कथन के बारे में भी देखना है कि ज्योतिराव फुले जो आधुनिक परिप्रेक्ष्य में महात्मा ज्योतिराव फुले के शैक्षणिक विचारों के समीक्षात्मक अध्ययन का उद्देश्य उद्देश्य क्या है, अध्ययन विधि लिखना है। ठीक है, उद्देश्य जैसे उद्देश्य आपका हो जाएगा कि महात्मा गांधी जो फुले के परिवार एक सामाजिक पृष्ठभूमि का अध्ययन करना जिसमें उनके विचारों का प्रादुर्भाव हुआ। महात्मा ज्योतिराव फुले के दार्शनिक सामाजिक राजनीतिक विचारों का अध्ययन करना। महात्मा ज्योतिराव फुले के शिक्षा के विभिन्न आयाम व स्तरों के संदर्भ में विचारों का अध्ययन करना। महात्मा ज्योतिराव फुले के विचारों का कुछ अनुवर्ती विचारों पर प्रभाव का अध्ययन करना और आधुनिक परिप्रेक्ष्य में महात्मा ज्योतिराव फुले के शैक्षिक विचारों की प्रासंगिकता का अध्ययन करना। ठीक है, ये अध्ययन विधि है, मैंने मैंने अध्ययन विधि भी लिखा है। ठीक है, प्रस्तुत शोध के उद्देश्यों के आधार पर इतिहास एवं दार्शनिक शोध विधि का प्रयोग किया गया है। प्रस्तुत अध्ययन में ऐतिहासिक शोध विधि के प्रयोग का मूल उद्देश्य महात्मा ज्योतिराव फुले के विचारों का विश्लेषण का वर्तमान व भावी समाज के विकास के लिए उचित मार्ग प्रशस्त करना तथा दार्शनिक शोध विधि से ज्योतिराव फुले के बौद्धिक व तार्किक चिंतन का विश्लेषण करने, जीवन मूल्य एवं तथ्यों को प्रतिस्थापित करने का प्रयास किया जाएगा। ठीक है, आंकड़े की स्रोत दिया गया है। ठीक है, प्राथमिक स्रोत एवं द्वितीय स्रोत। इन्हों इसमें प्राथमिक स्रोत में है कि ज्योतिराव फुले द्वारा लिखित मूल पुस्तक, लेख, भाषण, व्याख्यान, कथन, संबोधन, प्रतिवेदन आदि प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत सम्मिलित किए जाएंगे, जो निम्न है। गुलामगिरी पुस्तक ज्योतिराव फुले ने लिखी थी, शिवाजी का पवाड़, किसान का कोड़ा, सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक, इशारा ब्राह्मणों की चलाकी, अखंडता काव्य रचना, अछूतों की कैफियत, तृतीय रत्न, पवाड़ शिक्षा विभाग के ब्राह्मण अध्यापक का सतसार, अठारह सौ बयासी हंटर शिक्षा आयोग का दिया गया प्रतिवेदन, ये सब सारे ज्योतिराव फुले के पुस्तक हैं, मूल पुस्तक हैं। ठीक है, ज्योतिराव फुले के द्वितीय स्रोत हो गए ज्योतिराव फुले के जीवन व्यक्तित्व, कृतित्व और विचारों का विभिन्न विद्वानों द्वारा लिखित पुस्तक, लेख, शोध पत्र, संपादकीय आदि का अध्ययन द्वितीय स्रोत के रूप में सम्मिलित किया जाना जो निम्नांत है। महात्मा ज्योतिराव फुले का और कन्हैया लाल चंद की का, मतलब इस तरह से आप द्वितीय स्रोत में आप इस तरह से डाल सकते हो। ठीक है, इनका सारा चीज़ आप करके डाल सकते हो। फिर उनका शोध के उद्देश्य के अनुसार प्रयुक्त उपकरण, उपकरण की एवं प्रक्रिया, ये जो उपकरण है ये उपकरण आपको first, second semester, third and fourth में भी आपको उपकरण लिखना होगा। ठीक है, उद्देश्य और उद्देश्य का उपकरण, जैसे एक वो है कि महात्मा ज्योतिराव फुले के परिवार में एवं सामाजिक पृष्ठभूमि का अध्ययन करना उपकरण है कि महात्मा ज्योतिराव फुले के संबंध में विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी व सूचनाओं का संग्रह द्वितीय अध्याय है। और फिर महात्मा ज्योतिराव फुले के दार्शनिक विचारों का अध्ययन करना, प्राथमिक और द्वितीय स्रोत तथा अध्ययन से संबंधित विभिन्न स्रोत अध्ययनों से अध्ययन किया गया है। ठीक है, इस तरह से आप पाँच पाँच उद्देश्य लिख सकते हो, पाँच से भी ज़्यादा लिख सकते हो। ठीक है, परिसीमन, परिसीमन आपका हो जाएगा। परिसीमन में होगा कि प्रस्तुत अध्ययन में महात्मा ज्योतिराव फुले की प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से शिक्षा को प्रभावित करने वाले विचारों, कार्यों को भी सम्मिलित किया जाएगा। ठीक है, फिर अध्ययन का संगठन हो जाएगा, प्रथम अध्ययन हो जाएगा, द्वितीय अध्ययन, तृतीय, चतुर्थ, ये इस तरह से आप लिख सकते हो। प्रथम अध्ययन में आपका हो जाएगा कि इसके अंतर्गत अध्ययन की पृष्ठभूमि, अध्ययन की आवश्यकता एवं महात्मा महत्व, समस्या, कथन, उद्देश्य के अध्ययन के उद्देश्य, आंकड़े, स्रोत, शोध विधि, परिसीमन व अध्ययनों की संगठन के सम्मिलित किया जाना चाहिए। फिर द्वितीय अध्ययन में आप लिख सकते हो, द्वितीय अध्ययन में आप लिख सकते हो कि इस अध्ययन में महात्मा ज्योतिराव फुले के जीवन परिचय, इनकी शिक्षा, इन उनके व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले प्रमुख व्यक्तित्व व घटनाएं, सामाजिक कार्यकर्ता व सुधार, समाज सुधार के रूप में उनके द्वारा किए गए शैक्षिक और सामाजिक कार्यों को सम्मिलित किया जाएगा। इसमें ज्योतिराव फुले द्वारा लिखित पुस्तकों, प्रतिवेदन आदि का भी उल्लेख किया जाएगा, ठीक है। और तृतीय आपका हो जाएगा संबंधित साहित्य के सर्वेक्षण में समस्या से संबंधित पुस्तकें, लेख, संपादकीय प्रतिवेदन, शोध प्रश्न पत्र तथा पूर्व से हुए शोध कार्यों की विश्लेषण किया जाएगा। और चतुर्थ में आपका हो जाएगा इस अध्ययन में ज्योतिराव फुले के दार्शनिक, सामाजिक अथवा राजनीतिक दर्शन के उल्लेख कर उसके सूक्ष्म अन्वेषण का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप सेवन तक, आप सेवन अध्ययन तक कर सकते हो, फिफ्थ, सिक्स्थ एंड सेवन। शोध प्राप्ति, शोध प्राप्ति आप कर सकते हो, ठीक है। शोध प्राप्ति भी लिखना है कि प्रस्तुत शोध में संबंधित निम्नलिखित शोध प्राप्ति ज्ञात हुई है। ज्योतिराव का दर्शन मानवतावादी था, ठीक है। इस तरह से आप शोध प्राप्ति दे सकते हो। और मैंने शोध प्राप्ति ट्वेल्व बारह तक मैंने इनका दिया हुआ है, ठीक है। आपको निष्कर्ष देना है, ठीक है। निष्कर्ष, ज्योतिराव फुले ने शिक्षा के सामाजिक परिवर्तन में प्रभावी साधन बनाया। धर्म ग्रंथ, वर्ण व जाति व्यवस्था, नारी दासता, मूलभूत शोषण की व्यवस्था के विरुद्ध अपने विचार प्रस्तुत किए। फुले ने अपने मानवतावादी दृष्टिकोण के अनुरूप स्वतंत्रता, समानता और न्याय व आधारित एक सुनियोजित शिक्षा योजना समाज के समक्ष प्रस्तुत की तथा उसको अपने संघर्ष व प्रयासों द्वारा क्रियान्वित भी किया, ठीक है। इस तरह से आप कर सकते हो। एंड फिर है मैंने इनका सुझाव लिखा, हेतु सुझाव, सरकार हेतु सुझाव, ठीक है, शैक्षिक संस्था एवं शिक्षार्थी हेतु सुझाव। इस तरह से आपको सुझाव लिखना है। समाज हेतु सुझाव जैसे आप लिख सकते हो कि आधुनिक प्रगतिशील समाज में अनेक विषमताएं व्याप्त है। महात्मा ज्योतिराव फुले के शैक्षिक एवं सामाजिक दर्शन के यदि सहायता ली जाए तो इन विषमताओं का निराकरण किया जा सकता है, ठीक है। इस तरह से आप समाज हेतु सुझाव लिख सकते हो। सरकार हेतु सुझाव, सरकार हेतु सुझाव भी आप लिख सकते हो। सरकार अपने सर्व शिक्षा अभियान जैसे शैक्षिक कार्यक्रम को ज्योतिराव फुले के शैक्षिक दर्शन के प्रेरणा लेकर नई दिशा प्रदान की है, ठीक है। इस तरह से आप बना सकते हो।
फिर आपको शैक्षिक संस्था एवं शिक्षार्थियों हेतु सुझाव देना है, फिर भावी शिक्षार्थियों हेतु सुझाव देना है, ठीक है। इस तरह से आपको दोनों का सुझाव देना है। एंड इस तरह से आप कोई भी टॉपिक पे अपना इस तरह से आप फॉर्मेट करके बना सकते हो जैसा मैंने बनाया है।
फिर आपको सबसे लास्ट में क्या करना है कि संदर्भ ग्रंथ मतलब कहाँ कहाँ से आपको किस किस बुक से किस किस जगह से आप किस पृष्ठ से आपने ये शोध प्रस्ताव स्टार्ट किया है। आपने जैसे मैंने लिखा था अंबेडकर, बी आर अंबेडकर का जाति भेद, इस तरह जो जो मैंने बुक का उपयोग किया हुआ है उस बुक का मैं यहाँ पे नाम और फिर वो पृष्ठ नंबर आपको देना होगा जैसे मैंने दिया हुआ है संदर्भ ग्रंथ। इस तरह ये आपको बहुत इम्पोर्टेंट है, आपको संदर्भ ग्रंथ देना होगा, ठीक है, तभी आपका जाकर आपको शोध प्रस्ताव कंप्लीट होगा, ठीक है। फिर लास्ट में आपको अपना फिर से एक पेज में आधुनिक अपना टॉपिक जैसे आधुनिक परिप्रेक्ष्य में महात्मा ज्योतिराव फुले के शैक्षिक विचारों को समीक्षात्मक अध्ययन और फिर m.Ed की उपाधि हेतु प्रस्तुत शोध प्रस्ताव, इस तरह से आपको लिखना, नाम, कॉलेज का नाम और जो आपका जो टीचर हैं, जो आपको निर्देशक हैं, उनका नाम आपको लिखना होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो एंड ये आपका शोध प्रस्ताव यानी रिसर्च पेपर आपका कंप्लीट होता है।
ये रहा आपका वीडियो के लिए, ये मेरा रिसर्च पेपर बन के तैयार हो गया है और प्रिंट आउट वगैरह सारा चीज़ हो गया है, टाइपिंग भी हो गया है। आ, और आप टाइपिंग बाउंड पेपर पे ही कराना, ठीक है। कलरफुल इसका पिक वगैरह सब ले लेना, ठीक है। Front page and last page में आपका नाम, कॉलेज का नाम, आपका जो भी रिसर्च पेपर का जो भी आपका टॉपिक है उसका नाम, मतलब सारा चीज़ आपका होगा, ठीक है। तभी आपका रिसर्च पेपर कंप्लीट होगा। और मुझे नहीं लगता है कि इस तरह से आपको कोई वीडियो बनाकर दिखाया होगा, वो भी रिसर्च पेपर का StepByStep. तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, सारा चीज़ समझ में आ गया हो। अगर आपको थोड़ा सा भी कोई चीज़ में डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं सारा डाउट क्लियर कर दूंगी, ठीक है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। और फिर आपको और भी कोई और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, thank you.